नमस्कार दोस्तों, एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने Helping Gourav यूट्यूब चैनल पर। आज मैं 16 दिसंबर 2019 के Beltron डाटा एंट्री ऑपरेटर का जो एग्जाम हुआ था उसका मैं क्वेश्चन सेट लेकर आ गया हूं। दोस्तों अगर आप पुराना वीडियो नहीं देखे हैं, 27 नवंबर 2019 और 10 दिसंबर 2019 का जो मैंने वीडियो बनाकर डाला है, तो दोस्तों आप मेरे प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ आपको Beltron Stenographer के नाम से एक प्लेलिस्ट बना होगा, उस पर आप क्लिक करके पुराने वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों मैं आपके लिए Beltron 27 नवंबर 2019 से 28 दिसंबर 2019 तक जो पूरा एक माह तक जो चला था Beltron डाटा एंट्री ऑपरेटर का एग्जाम फर्स्ट, सेकंड और थर्ड शिफ्ट में, उस सभी का क्वेश्चन का संग्रह लेकर आने वाला हूं दोस्तों, जिससे कि आपकी राह आसान हो सके और आप Beltron Stenographer का एग्ज़ाम आप बहुत ही आसानी से क्रैक कर सके। तो दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा दोस्तों। तो दोस्तों आज का क्वेश्चन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। एक मेल मर्ज डाटा स्रोत डैश नहीं हो सकता है, तो एच एल एल प्रोग्राम। अब ये एच एल एल प्रोग्राम का फुल फॉर्म क्या होता है दोस्तों? तो हाई लेवल लैंग्वेज। और यहीं पे एक होता है L L L, triple L का फुल फॉर्म होता है लो लेवल लैंग्वेज। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा keyboard shortcut mail merge data स्रोत को संपादित करने के लिए उपयोगी होगा? तो अल्ट प्लस शिफ्ट और उसके साथ ई आपको प्रेस करना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विंडोज़ में एक ओपन प्रोग्राम को बंद करने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग करते हैं?
Alt plus F four.
या फिर उसके बाद आप अल्ट स्पेस और सी क्लोज हो जाएगा वो प्रोग्राम। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज मेल मर्ज में सुसंगत है? मैन डॉक्यूमेंट, डाटा सोर्स और मर्ज डॉक्यूमेंट। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, ओपन माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में एक कॉलम चुना है। अब आप चयनित कॉलम को छिपाने के लिए क्या करते हैं? दाएं क्लिक करें और छिपाए, हाइड विकल्प चुने। तो दोस्तों आप उसको सेलेक्ट कीजिएगा और राइट क्लिक आप कीजिएगा, राइट क्लिक में हाइड का ऑप्शन होता है, हाइड कर दीजिएगा। और फिर दोस्तों उसी कॉलम के बगल में आप सेलेक्ट करके जब राइट क्लिक कीजिएगा तो अनहाइड का ऑप्शन होगा, अनहाइड पे क्लिक कर देगा तो वो अनहाइड हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में जब आप इंसर्ट टैब के इलस्ट्रेशन ग्रुप के तहत insert a smart art graphic का चयन करते हैं तब निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणियां उपलब्ध नहीं होती है? तो वीडियो श्रेणियां जो है उपलब्ध नहीं होती। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इंटरनेट सेवा प्रदाता को डैश के रूप में भी जाना जाता है, तो I S P. तो दोस्तों ये I S P क्या है? I S P का फुल फॉर्म होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। दोस्तों मैं शॉर्टकट भी आपको लेकर साथ साथ ही चल रहा हूं, आप उसको अच्छे से नोट करते जाइएगा। Internet service provider. आगे बढ़ते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में जब कोई वर्कशीट पहले से खुली होती है तो शॉर्टकट कुंजी एफ सेवन दबाकर निम्नलिखित में से किसकी पूर्णता की जाती है?
वर्तनी जांच चलाई जाती है। तो दोस्तों वर्तनी जांच का मतलब है स्पेलिंग एंड ग्रामर। ग्रामर को जब हम चेक करते हैं तो एफ सेवन दबाकर स्पेलिंग एंड ग्रामर की जांच करते हैं, तो वही बोल रहा है वर्तनी जांच चलाई जाती है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, विंडोज़ एक्सपी की डिस्क क्लीन अप सर्विस में जाने के लिए आप निम्नलिखित में से किस चरण का उपयोग करेंगे? कंट्रोल पैनल पे जाएंगे, सिस्टम सिक्योरिटी पे जाएंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव पे जाएंगे और टूल्स पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों मेरा ये काम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जब आप फाइल मेन्यू से डॉक्यूमेंट प्रोटेक्ट का चयन करते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 में उपलब्ध नहीं होता है? हटाना प्रतिबंधित करे, ये जो है नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 कार्य पुस्तिका साझा करने और परिवर्तन टेकिंग की सुरक्षा करने के लिए निम्नलिखित चरणों का अनुसरण करना चाहिए। परिवर्तन समूह में समीक्षा टैब पर वर्कबुक सुरक्षित और साझा करें बटन पर क्लिक करें। डायलॉग विंडो पर डैश चेकबॉक्स चयन करता है। ट्रैक परिवर्तन के साथ साझा करना। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में जब आप टैब के चित्र समूह के तहत इंसर्ट में स्मार्ट आर्ट ग्राफिक का चयन करते हैं तो आपको दिखाई देने वाला डायलॉग बॉक्स में चार अलग अलग प्रकार के मैट्रिसेस मिलते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक मान मैट्रिक्स प्रकार नहीं है? तो टाइल्ड। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 वर्कशीट की शीट टैब पर दाएं क्लिक करके निम्नलिखित में से कौन सा कार्य नहीं किया जाता है? वर्कशीट को घुमाना ये नहीं किया जाता है। वर्कशीट को छिपाया जा सकता है, वर्कशीट का नाम बदला जा सकता है, वर्कशीट को हटाया जा सकता है। दोस्तों जब आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के वर्कशीट पर दाएं क्लिक कीजिएगा, जहां पर शीट वन शीट टू लिखा रहता है, तो आप वहां पर लिखा है वर्कशीट हाइट मतलब छिपा देना चाहिए, और वर्कशीट का नाम बदला मतलब रीनेम का ऑप्शन भी आपको दिखेगा, वर्कशीट को डिलीट करें उसका भी ऑप्शन दिखेगा, लेकिन वर्कशीट को घुमाना ऐसा कोई ऑप्शन नहीं रहता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड दस्तावेज में किसी शब्द पर दो बार लगातार किए गए क्लिक एक डैश का चयन करते हैं, शब्द को चयन कर लेता है। जैसे ही आप उस शब्द को डबल क्लिक कीजिएगा तो वो पूरा शब्द ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मल्टीकास्ट के लिए I P V four पते की कौन सी श्रेणी का उपयोग किया जा सकता है? तो डी श्रेणी का उपयोग किया जा सकता है। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में किसी को होम टैब के तहत सेल समूह के भीतर फॉर्मेट बटन मिलेगा। इस बटन को दबाने पर निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प उपलब्ध नहीं है? कंडीशनल फॉर्मेटिंग उपलब्ध नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 विंडो में विषय वस्तु संरेखण के विकल्प आपको कहाँ मिलते हैं? तो रिबन पर उपलब्ध होता है। दोस्तों रिबन एक होता है जो टाइटल बार के नीचे होता है, रिबन उस पर ही उपलब्ध होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में वर्कशीट में पंक्ति की चौड़ाई को बदलने के लिए क्या किया जा सकता है? रो चौड़ाई का ऐसा कोई अर्थ नहीं है, इसलिए इसे माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में प्रस्तुत नहीं किया जाता है। दोस्तों रो का मतलब होता है पंक्ति, और पंक्ति की जो है चौड़ाई नहीं होती है, पंक्ति की लंबाई होती है दोस्तों। और कॉलम जो होता है जिसे हम लोग स्तंभ कहते हैं उसकी चौड़ाई बढ़ती है दोस्तों। ये बात आप क्लियर कर लीजिएगा, पिछले वीडियो में मैंने बताया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। एक पूर्ण योजक को डैश का उपयोग करके लागू किया जा सकता है, दो अर्थ योजक और एक और गेट। I P V four पते की पहचान करें जो मान नहीं है, तो one two three point two double five one double five point two five six. आगे बढ़ते हैं। जीफ कंप्यूटर मदरबोर्ड पर एक प्रकार का सी पी यू, इस सी पी यू का full form central processing unit socket है जो प्रोसेसर के सरल प्रतिस्थान या उन्नयन के लिए अनुमति देता है। इस जीफ का पूर्ण रूप क्या है? Zero insertion force. आगे बढ़ते हैं दोस्तों। वर्तमान माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट स्लाइड को बाएं पलक में स्लाइड का चयन करके और कीबोर्ड शॉर्टकट डैश दबाकर हटाया जा सकता है, तो कंट्रोल के साथ आप एक्स दबाकर हटा सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 में व्यू टैब कई प्रस्तुतियां दृश्य प्रदान करता है। निम्नलिखित टैब में कौन सा एक मान विकल्प नहीं है? तो इनलाइन जो है उपलब्ध नहीं है। जब हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में keyboard shortcut control plus delete दबाते हैं तो वर्तमान कर्सर स्थिति से डैश को मिटाया जाता है, शब्द के दाएं भाग को हटाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित सी प्रोग्राम सेगमेंट की जांच करें, कितनी बार लूप के मुख्य भाग को कार्यान्वित किया जाएगा? तो अनंत होगा इसका आंसर दोस्तों। इस टाइप के क्वेश्चन एक दो पूछेंगे, थोड़ा टफ होता है दोस्तों, लेकिन मैं इस सब के लिए भी एक स्पेशल क्लास लेकर आऊँगा जिसमें सारा चीज़ ये सब क्लियर कर दूंगा। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में एक सेल से दूसरे सेल में फॉर्मूला कॉपी करने के लिए सर्वप्रथम सेल को चुनना होगा, डैश को दबाना होगा, फिर डेस्टिनेशन सेल में जाकर डैश को दबाना होगा। कंट्रोल सी से कॉपी करेंगे और फिर जहां पे आपको पुट करना होगा वहां जाके आप कंट्रोल भी दबा दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2016 दस्तावेज में तालिका बनाने के लिए डैश टैब पर क्लिक करके इसकी शुरुआत करें, तो इंसर्ट पर जाकर हम तालिका बना सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बाइनरी नंबर से क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों। ये सबको आप जो है संख्या में बदलने के लिए मैं इस सब के लिए भी क्लास लेकर आऊँगा दोस्तों। ये सब मैं लास्ट टाइम में करवा दूंगा दोस्तों, ये सब ऐसे बोलकर नहीं समझाया जा सकता। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को छोड़कर आगे हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कीबोर्ड शॉर्टकट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में चयनित पंक्ति को छिपाने के लिए उपयोग किया जाता है? कंट्रोल के साथ 9 दबाइएगा तो वो छिप जाता है दोस्तों।
लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 में वर्कशीट के अंदर एक सेल में बारह लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ समाविष्ट होता है। इस सेल का चयन करते हुए आप होम टैब के अंतर्गत नंबर ग्रुप में जाते हैं, श्रेणी सूची में आप नंबर चुनें और 1000 सेपरेटर का उपयोग करें, चेक बॉक्स चुनें। इन चरणों को करने के परिणाम स्वरूप से निम्न में से कौन सा विकल्प प्रदर्शित होगा? तो जस्ट वही हो जाएगा बारह लाख चौंतीस हज़ार पाँच सौ सड़सठ। तो दोस्तों आज के लिए सिर्फ इतना ही। 16 दिसंबर फर्स्ट शिफ्ट का ये क्वेश्चन मैंने 30 तक क्लियर करवा दिया। इससे आगे मैं फिर नेक्स्ट वीडियो में लेकर आने वाला हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूले। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।